प्राचिन काल में जो साइंस डेवलप हो रहा था वो मनुष को एक चेतना शक्ती के रूप में देखता था और वैसे ही साइंस डेवलप हो रहा था वो मनुष कुल के लिए या फिर पूरा ब्रह्माण के लिए उसके सेहत के लिए अच्छा था मगर अभी जो science डेवलप हो रहा है उसके वज़े से पूरे भ्रमाण के लिए वो गलत असर कर रहा है वो प्राचिन रुशिमुनियों ने जो हमें कहा था और मन के बारे में या शरीर के बारे में पूरे भ्रमाण के नियमों के बारे में उसको जानके समझ के डे टोड़ा लाइफ में अपलाई करना बहुत ही ज़रूरी है मोबाइल या फिर यह जो टेकनोलोजी है इसको जितना हो सके कम योज करना और पॉजिटिव लाफस्टाइल अपनाना योगा से प्राणया मेडिटेशन या फिर पॉजिटिव थिंकिंग यह बहुत बहुत ही ज़रूरी है हम कुद भी अपलाई करें और बच्चों को भी वही सिखाए थैंक यू